आप सबी को मेरी तरफ से नौरात रख्यारतिक सुब काम नाएं हेलो फ्रेंड मैं हूँ पुस्पा पुस्पा की पाक साला में आपका बहुत पहुत स्वागत है आज मैं वर्त स्पेसल ला जवाब हल्वे की रेसिपी लेके आई हूँ ये हलवा आप थोड़ा सा भी खाएंगे तो पेट भी बर जाएगा और पूरे दिन सरीर में एनरजी रहेगी इतना पोस्टिक है और खाने में ला जवाब स्वाद बिल्कुल डाल के हलवे जैसा तो मुझे उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आएगा वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक और फैमिली फ्रेंड में जरूर से सेर करें और ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए मेरे साथ जुड़े रहे और मेरे सपोर्ट करें तो अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन जरूर दबाए तो इसके कोई पैसे नहीं लगते लेकिन मुझे भी अच्छा लगता है कि आप मेरे वीडियो को पसंद करते हैं तो चलो इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं तो आज मैं ये समाचावल से हल्वा बना रही है आप सबको पता है समाचावल है वरत में खाने के काम आते कुछ लोग इसको समाचावल बोलते और हम लोग इसको सामा बोलते अलग अलग जगे अलग अलग नाम से इसको बोलते हैं तो आपको आदा कप समाचावल ले लेना है मैंने आदा कप लिया आपको जितना हलुआ बनाना उसके अनुसार आप ले सकते हैं इसको धोना नहीं है कोई भी कोटन के कबड़े में लेके इस तरह से हम रगड लेंगे ताकि इसकी जो भी डश्ट हो गंद की है निकल जाएगी और सुकाई रखना इसको और एक बरतन में निकाल देंगे देखे इसमें डश्ट है वो इसमें अंदर चिपक गई है और समा चावल हमारे जो है अच्छे से साप हो गए यह कोई भी किराने के दुकान पर आसानी से मिल जाते है अब मैं इसको डाल दूँगी मिक्सी के जार में समा चावल को मैंने मिक्सी के जार में डाल दिया और इसको बारिक पीस लेंगे यह इतना बारिक नहीं होता है दर दरा रहता हलका लेकिन हमें ऐसा ही पीसना है ज्यादा बारिक नहीं पीसना है तो हमारा समाचावल है उप इसके तयार हो गया है और अब मैं एक बाउल में निकाल दूँगी इसको देखे मैंने बाउल में निकाल दी और अच्छे से हमारा पाउडर बन के तयार हो गया अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक कप दूद आप जितना समाचावल ले रहे, उसका दो गुना आपको दूद डालना, आप कोई भी कप कटोरी से नाप कर सकते कोई जरूरी नहीं है, मैंने कब से किया का आप भी कब से करे, कुछ भी सेट कर ले कटोरी वगःगरा, उसके अनुसार आपको सारा नाप कर लेना है, तो जित तरह से नारियल जोड़ रहे थे, पड़े हमारे घर में कहीं बार अक्सर इस तरह के नारियल के तुकड़े पड़े रहे थे, काम भी नहीं आते हैं, वेसी कोई खाता नहीं, तो आप इस तरह से इसको बारिक तुकड़ों में कट कर ले, आज हम हल्यों में नारियल का गर अ झालते हैं ओधा हैं तो आपने ज्यद्वमेह सकते तो आप सकते ही मैं मिक्सी के जार में पीश हूंगी, मैंने इस तरह से बाहर इक बारिक टुक्ड़ अगर आपको बारिक पसंद नहीं है तो आप इसको परदुगस कर सकते हैं और मैंने इसको भी मिक्सी के जार से निकाल के एक प्लेट में रख दिया है अब इस सारी चीजों को साइड में रख देंगे समा चावल को भी भीगते हुए आदा गंटा हो गया है अब एक भारी तले की कड़ाई ले ले आप इस्टील की लोगे की जो भी आपके पास अवलेबल है वो कड़ाई आप ले सकते हैं और ये चोथाई कप मैंने बीना पिगलावा गी लिया है आप जितना समा चावल ले रहे उसका आदा आपको गी ले लेना है बीना पिगलावा तो मैंने चोथाई कप गी लिया है और कड़ाई में डाल दिया है और गैंस के आच आच आपको मीडियम रखनी है घी को गरम होने देते हैं और एक बार इस हलो को जरूर बना के ट्राई करें घर में सब को बहुत ज्यादा पसंद आएगा आप जब भी वर्त रखें यह जरूर बना के ट्राई करेंगे एक बार बना के टेस्ट कर लिया तो इसका स्वाद कहीं दिनों तक आप नहीं भूल पाएंग गी ह 혁ए मारा गरम हो चुक है अब इसके अंदर में थोड़े से काजू और बादाम को फ्राई करांगी थोड़े से मैंने जादा यह डालें जादा ड्राई प्रूट अच्छे लगते आप अपने इच्छा अनुसार ड्राई फ्रूट जो भी डालना चाते है दाल ताल दे और थ्राई की हुए जो ड्राइफरूट है उनका टेस्ट अच्छा आता है हलका बादा में कलर हो जाए तो ड्राइफरूट हम घी से निकाल देंगे वापस कटोरी के अंदर गैस के आच मैंने अभी भी मीडियम रखी पहले भी बता चुकी हूं गैस के आच आपको तेज नहीं करनी इसके अंदर मैंने डाल दी आदा कप चीनी यह बिल्कुल फर्फेक्ट मीठा है फिर भी अगर आप कम या ज्यादा खाना पसंद करते थोड़ी सी मातरा घटा यह बढ़ा सकते है तो मैंने जितना समाचावल लिया था उतनी चीनी लिये और समाचावल के आदा में घी लिया है और दूद्ध दोगुना लिया है अब चीनी को हम घी के अंदर अच्छे से मेल्ट होने देंगी गैंस के आच आच आपको तेज नहीं रखनी मैं पहले भी बता चुकी नहीं तो जो हमारी चीनी है ज्यादा इसका कलर है डार्क हो जाएगा जैसे और उसमें कड़वापन आ जाएगा तो हल्वे का टेस्ट भी खराब हो जाएगा तो आपको दीमी आज पर या फिर मीडियम आज पर इस तरह से चीनी को कैरमलाइज कर लेना है घी के अंदर इस तरह का कलर आ जाए बलकुल परफेक्ट है देखें चीनी है इसके अंदर से भी मिलेगी समाचावल हल्वे की तो एक बार इसको जरूर बनाना आप और आप टेस्ट करना बना के कि यह कैसा बनता है फिर आप बार बार यही बनाएंगे तो चीनी इसके अंदर अच्छे से कैरमलाइज हो चुकि यह गैंस के आच मैंने अभी भी मीडियम रखी है और पांच मिनट के बाद आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का हल्वा दिख रहा है चीनी अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो चुकी है नारियल बुरादर भी मैंने मिक्स कर दिया है वैसे आपको इलाची का फ्लेवर पसंद हो तो डाले मैंने थोड़ा इलाची पावडर ड पकाएंगे हल्वा को अच्छे से पकने देंगे घी छोड़ने तक और इसके अंदर मैंने जो फ्राई करके ड्राइफूट काटोरी में निकाल रखे थे वो भी डाल दिया और अच्छे से मिक्स करती जा रही हूं और इसके पकाते जा रही हूं एक बार आपको फिर से वीडियो पसंद आ रहे हैं तो हल्वा एदे को इस तरह से एक जगही कटा हो गया और कड़ाई भी छोड़ दी है और इसने घी भी छोड़ दिया और आप इसका कलर और टेक्सर भी देख सकते कितना लाजवाब है और खाने में तो इतना स्वादिश्टे में क्या बताओं बिल्कुल दाल के हल्वे जैसा दिख रहा है और वैसा ही स्वाद है इसका देखे इस तरह से घी छोड़ दे तो आपको अब गैस बंद कर देनी अब ज्यादा नहीं पकाना है मैंने 10 से 15 मिनट के करीब इसको पका लिया है अब मैंने कड़ाई को गैस से नीचे उतार लिया है तो लिजिए हमारा ला जवाबसा टेश्टी हल्वा बनके तयार हो गया हो यह हल्वा चार से पांस लोगों के लिए अराम से तयार हो गया है आदे कब समा चा submar से आप 4-5 लोगों के लिए हल्वा बनाके रेडी कर सकते हैं आप थोड़ा सा हल्वा खाएंगे तो पेट भ पसंद आएगा, आप इसका color texture देख सकते कितना ये दिखने में लाजवाब है, तो नाप तोल का सही ध्यान रखना आपको, तो ये perfect हलो बन के तयार होगा, तो मैंने आपको बताया, आप कोई भी नाप कर ले करक्टोरी से, और समा चावल ले रहे, उतना आपको चीनी लेना ह और घीच समा चावल के आधा ले लेना आपको, इंजी जुका रखना है ध्यान, और आपको नारियल का flavor पसंद ना हो, तो आप skip कर सकते, खाली समा चावल से भी ये हलो बना सकते, अगर घर में कुछ नारियल आपके पास इस तरह से नहीं है, तो आप मार्केट का नारियल बुरादा भी ले सकते हैं, तो फ्रेंड आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, प्लीज मुझे कॉमेंट करके जरूर बताए, इस अलोय को जरूर बना के ट्राइ करे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो